अगर हम elements of decision tree की बात करें को there are many elements of decision tree जिनको बारी-बारी देखते हैं और उन elements की base पे आप अंदाजा लगाते हैं कि decision tree आपका कितना बड़ा होने वाला है कभी-कभी बहुत complex tree भी हो जाता है, बहुत घना tree भी हो जाएगा और कभी-कभी बिलकुल ही 2-3 branches वाला tree होगा So, let's have a look on that elements of decision tree और यह अगर आप यहाँ पे देखें It would be easier for you to understand कि हमारे पास multiple elements of decision tree जो हैं वो मुझूद होते हैं Say for example, अगर हम बात करें, हमारे पास सबसे पहला होता है decision node एक ऐसा node, यह जो node है, node का मतलब है एक ऐसा point जहां से decision होना है Decision node एक ऐसा node होता है, जिससे आगे branches निकल रही होती है Sorry, आगे जो हैं आपके nodes जो हैं वो निकल रहे होते हैं So, आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि node क्या होता है So, अगर मैं यहां पर बात करूँ, node की पहला element होता है node Decision tree के अंदर उसको बोलते हैं point A point where the data splits Point where the data splits उसको बोलते हैं node, ठीक है फिर हमारे पास node कोई भी ऐसी चीज़ जहां पर data सपलेट कर रहा है दूसरा होता है root node Root node क्या होता है? अब root node को समझेगा Root node एक ऐसी चीज़ है जिसको हम बोलते हैं the top node The top node The top node from where the data divides From where the data divides यानि के ये वाला जो node है अगर आप गौर करें ये जो है हमारा root node है बिलकुल पहले वाला node Root जो मैंने decision tree के पहले आपको tree की decide करके दिखाई थी You know के root जो हमारे पास वो basically क्या होता है? बहुत ही starting point जो हमारा यानि के इंतहाई beginning वाला point बिलकुल शुरू से ठीक है अब तीसरा जो हमारे पास point है तीसरी चीज है वो है splitting जब splitting की बाद होती है इसके मतलब क्या है? ये की term है जो आपको पता होनी चाहिए splitting का मतलब ये है ये एक process है process है of dividing process of dividing a node एक node को divide करने का process into two or more subnodes ठीक हो गया इसका मतलब ये हुआ कि अगर इससे कोई node निकल रहा है और इससे दो या दो से ज्यादा node लिकर रहा है तो हम इसको बोलते हैं splitting का process है ये हम split कर रहे हैं decision को yes और no में true and false के अंदर हम इसको split कर रहे है so splitting एक key term है जो आपको पता होनी चाहिए फिर decision node क्या होता है ये key term भी आपको पता होनी चाहिए कि decision node क्या होता है decision node एक element है decision tree का an element of decision tree that splits into further nodes element of dt अब आपने क्या करना होता है जब आपका एक node further nodes के अंदर divide हो रहे है ना उसको हम decision node बोलेंगे यानि कि ये वाला हो रहे है ये भी हो रहे है तो ये भी decision node भी है ये भी decision node है ठीक है decision node and then we will write here number five internal node ऐसा node जो decision node से निकले और वो खुद भी एक decision node हो ठीक है उसको हम बोलते है internal node यानि कि ये वाला जो node है इसको हम बोलेंगे internal node internal node फिर आपके पास जो last भी होता है इसको बोलते है leaf node यानि कि जो further split नहीं हो रहा उसको हम बोलते है leaf node number six is leaf node a node ऐसा node जो further split नहीं हो a node इसकी definition हम कह देते है leaf node की बलके इसको मैं यहां पे अगर लिखूँ leaf node को हम इसको leaf node भी बोलते है leaf node भी बोलते है और इसको terminal node भी बोल देते है terminal node यानि कि ऐसा node जो जो लास्ट वाला node है जो आगे further split नहीं हो रहा that doesn't does not split ठीक है और यह basically आपका represent करता है final decision को gives you final decision क्या होता है इसके अंदर या तो आपकी numeric value चुपी हुई है या आपकी इसी के अंदर decision node के अंदर ही आपकी classification चुपी होती है तो इसका मतलब यह हुआ कि final decision जो है वो sorry not decision node final decision जो है leaf या terminal node के अंदर चुपे होते हैं ठीक है और इसी से हम understand करते हैं के हमारे पास जो nodes हैं वो किस तरीके से चुपे हों है फिर हमारे पास अगर आप गौर करें ये एक proper बड़े वाला tree है सबसे बड़ा tree है ये अब अगर मैं ऐसा ही एक tree यहाँ पे बनाऊ एक यहाँ से चीज निकली root node इस तरीके से अब अगर आप गौर करें ये अपने आप में तो बड़ा tree है यानि के अगर मैं इस पूरे tree को देखूं तो ये एक मेरे पास एक tree बनता है यहाँ से यहाँ तक का ठीक है लेकिन अगर आप गौर करें तो ये वाला भी एक tree है जो इस बड़े tree का हिस्सा है इसका मतलब है हम इसको क्या कह सकते है sub tree sub tree ठीक है ये sub tree आपने याद रखना है reason क्या है कि number of trees जो है जो sub trees है number of trees ये matter करते हैं in hyper parameter tuning जब आप decision tree को बनाएंगे जितने ज्यादा sub tree होंगे for example आपके 100 sub tree है एक decision tree में और एक के अंदर हजार है तो कौन सा हिन में tree ऐसा होगा जो complicated या complex होगा obviously जिसके अंदर ज्यादा number of trees होंगे ठीक है और ये वाला जो होगा वो simple होगा simple and this one is complex so that is why we need to be very careful whenever we are dealing with sub trees ठीक है फिर अगर एक एक आपको बात बताओ के अगर आप trees की बात करें जिनके पत्ते बहुत घने हो जाते हैं हम क्या करते हैं उन trees को थोड़ा थोड़ा काटने लग जाते हैं यानि के अगर मैं आपको मिसाल दूँ यहाँ पे अगर आप इन पत्तों को थोड़ा थोड़ा काटने लग जाए न और ये वाले कुछ बीच में से पत्ते उड़ा दें इस चीज को हम बोलते हैं प्रूनिंग का प्रॉसेस प्रूनिंग प-r-u-n-i-n-g तो यहां पे भी यही term use होगी removing the sub-nodes अगर हम remove करेंगे sub-nodes को तो इसको हम बोलते हैं प्रूनिंग ठीक है और यह क्यों होता है जब हमने अपने model की overfitting को reduce करना होता है overfitting को जब हमने reduce करना होता है तब हम pruning करते हैं यानि कि model इतना ज्यादा fit हो गया है कि हर एक points के बीच में इसमें से गुजर रहा है लेकिन यह model generalized नहीं है जो unknown value पे best bet है ठीक है यानि कि यह generalized model है और यह वाला squiggle जब कोई चीज बनाती है तो यह हमारा overfitting हो जाती है तो जो मैंने आपको कल भी समझाया था कि testing और training के अंदर testing data हमारे पास ज्यादा matter करता है तो at the end हमारे पास क्या चीज आती है कुछ points हैं जो हमें study करना ज़रूरी है कि एक root node होता है root node पे condition लगती है कोई ना कोई if else की अगर यह हो जाएगा तो left side पे अगर नहीं होगा तो right side पे फिर आप alternate यह जो होती है इसको हम बोलते हैं branches यह जो चीजे हैं इनको हम बोलते हैं branches यह जो इस तरीके से यह branches है ठीक है तो branches root से निकलती है और आगे क्या करती है जनाब decision node पे एक further split करती है तो obviously जब आप एक से दूसरी जगा पे ले के जाते हैं किसी एक चीज को यानि के main root से decision node की तरफ जाते हैं तो यह branches होगे इनको हम बोलते हैं internal node यह leaf node यह terminal node इने के अंदर decision outcome होती है and you can actually split each node many times as many times as you want लेकिन हमारे पास कुछ problems होती हैं जो हमें consider करने पड़ती है whenever we are dealing with decision tree algorithm यहां तक आपको clear हो गया होगा कि किस तरीके से हमारे पास decision tree algorithm जो है वो काम करते हैं लेकिन अभी भी कुछ terminologies के बाद आपको एक decision tree जो है वो मैं दिखाता हूँ फिर हम इस पर बात करते हैं कि decision tree हमारे पास किस तरीके से value जो है वो उसको finalize करता है just give me one second एक diagram मैं यहां पे ले के आता हूँ और हम उसको समझते हैं यह हमारे पास एक diagram है अब इसके अंदर अगर आप गौर करें तो हमारा root node यह है age ठीक है और हमारे data में जिनकी age 18 से कम है वो left side पे आगे like this जिनकी 30 से ज्यादा है वो right side पे आगे और जिनकी 18 से 30 है वो center में आगे so हमने एक में से 3 क्या निकाली basically 3 किसम की हमने splitting की 2 या 2 से ज्यादा हो सकती हमने 3 कर ली ठीक है अब इसका मतलब यह है कि जिनकी age 18 से 30 है उनको heart attack के risk बहुत कम है low risk है ठीक है अब बात करते हैं जिनकी age 18 से कम है उनका weight कितना है अब अगर आप गौर करें अगर उनका weight less than 60 है 60 kg से कम है तो उनको low risk of heart attack है अगर उनका weight 60 से ज्यादा है यानि कि 18 साल की उमर में ही या 18 से कम उमर के अंदर ही उनका जो weight है वो 60 से ज्यादा है उनको heart attack के chances ज्यादा है अगर आप greater than 30 वाला चीज देखे अगर को 30 साल से बड़ा है और वो smoker है ठीक है जारी बात है 18 से कम smoker को हम consider ही नहीं करते है क्योंकि legal age ही नहीं है वो तो वैसे prevented है ठीक है सो हम क्या करते है smoker को देखते है जो smoker है उनको कहते है high risk of heart attack है जो non smoker है उनको कहते है low risk of heart attack है and this is a kind of example जो age की base पे आप चीज़ों को classify कर रहे into low risk and high risk of heart attack so basically ये data की base पे चीज़ें जो हैं वो आपके सामने आ रहे है ठीक है अब यहाँ पे होता क्या है हम जब भी कोई एक decision tree draw करते है उसके पीछे data की characteristics होती है और data को समझने के लिए हमें कुछ points का ख्यार रखना पड़ता है और उन points की base में हम decide करते हैं कि कैसे आपने कितने decision tree बनाने है और उन points को अब हम discuss करते हैं